मैं इसको यहाँ छोड़ने वाली नी कम से कम जब तक जब तक फारान घर दे आके इसको ले ना जाये माफी मांग के दिल में अर्मान को बसायावा है और पल्लू में किसी और का घर बात कर रही हो है ना जो कुछ तुमने किया है ना उसके बाद इस घर में मैंने अगर तुमें टिकने दिया ना तो मेरा नाम सरी नहीं है आपा इतना सब कुछ हो गया अब मुझे अपनी बेटी की खुशियों की गरंटी चाहिए गरंटी तो चीजों की होती है रिष्टों की नहीं फिर भी क्या गरंटी चाहिए दोने वो घर आपको जरी के नाम करना होगा ताकि कल को उसो कोई निकालने वाला ना बने आज भी आने के क्या शरुवत थी थोड़ा और टाइम गुजार ले ते अपनी नैंतारा के साथ मैंने सोचाता कि आप अगले दिन ही ढौड़ते वे चले आएंगे मुझे मनाने के लिए मुझे अपने घर ले जाएंगे सारा दिन इंतजार करती रही लेकिन आप नहीं आए मुझे किसी से पूछने की जरूरत है के लोग नभारे लिए इसका मतलब यह नहीं कि मैंना आराज नहीं मैं राज ही सही लेकर प्लीज सब कर चलो घर जहां मुझे वो तीन लफ्स कहकर कभी भी निकाल सकते सरी प्लीज मैं पहले ही पहुच शर्मिंदा हूं मुझे मसीच शर्मिंदा मत करो जो कुछ भी हुआ गुसे में वरना में तिल से ऐसा कभी नहीं चाहता नहीं कभी ऐसा चाहूँगा इस तरह कहेंगे तो आपर सारे जुगमार घर तो जर्री के नाम नहीं किया जा सकता रही बात घर से निकालने की तो जर्री हमेशा हर दफ़ा खुद अपनी मर्वी से घर छोड़कर आई है मैटा मैं तो बहुत थक गई हूँ हूँ थोड़ा राम करने जी करने जी करने हरान आप भी जा कर फ्रेश हो चाहिए हमें टिनर पर जाना है ना क्या हुआ तुम्हें खुशी नहीं हुई मेरे आने की तुम्हें क्या लग रहा था तुम्हें लेने नहीं आएंगे यह देखो तुम्हें ने दिया एक गिफ्ट गोल्ट काहें मुझे मनाने के लिए अच्छा है हाँ लेकिन तुम्हारी लिए मेरा वापिस आना बहुत पर है तुम्हारे बेटे की वज़ा से तो फरान ने मुझे एक बार तलाग दे दे रही थी लेकिन मैं एक ही बार में तुम्हारी खानी खतम करतूंगी तुम ना अपना समान बांध रोगा तुम ना अपना समान बांध रोगा तुम ना अपना बांध प्रिए कर दो कर दो कर दो दो कर रहें तंप दो कि असका बज्ञा है कर दो कर दो को यह लाया है किसी तब यह तैब तुमाहरी हलो नयंतारा विलाल बात कह रहें तरो नाञा थे किस में आए थे केड नाइनाआ conspiracy है भूरत जा पल्हानी में जो आप जो प्रीम वे एंटार अन्ही बाद में धर ऍार्स किरो। 차gen भी में बाद में फिसले को वे कही जो एंचान। क्या मतलब? मैं कुछ समझा नहीं आप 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 कौन बात पहरी हैं? आप क्या लिखती हैं असकी? मैं कौन वो कौन नहीं हूँ उस बात को आप छोड़े अगर आप नैंतारा के लिए कुछ कर सकते हैं प्रीज कर लीजे आप जोगी हैं आप इसे निर्गों से निजात दिला दीजे वो और उसका बेटा बहुत अजियत पे हैं हेलो? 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 हिस् och railway भ रocybin हेलो? है आप आप एवज़ु ही उए हरो ही ही यह तुम्हारे लिए है यह तो बहुत प्यार है लेकिन फरहां यह तो बहुत महिंगा लग रहा है चाबता हूं यह खुद करोक नहीं पाया जैसी इस पर नजर पड़ी बेख्तियार तुम्हारा ख्याल आगे और मैंने ले लिया तो ऐसे भी गिफ की कीमत से जादे उसके देने वाले कर खुलूस माई रखता है इसे हमारे दोस्ती का पहला तुफा समझ करें रख लो मैं नहीं ले सकती फरहान क्यों क्यों नहीं ले सकते इस बिलाल की तो पूरी हिस्टरी निकालनी पड़े गिया इस पार ऐसा करूंगी कि तुम खुद अपनी नजरों में किर्जाओंगी आप इसे जरी भाभी को दे ले जरी को जो मैंने देना था देती है कि मैंने तुम्हें ले लिया था अब तुम इसे रखो या पैंको तुम्हारी मरसी फरान आप यहां पर हैं मैं पूरे घर में आपको तलाश कर रही हूँ आप तियार होगी तो जी मैं रेटी सुरो ठीके पर चलते हैं वैसी देर हो रही है मैं आपको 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 अपको यहां से नराज यहां? नहीं. जूट नहीं बोसेता है मुझसे. पर बात है कि मेरे उसके दिरम्यान को ऐसी बात नहीं जिसे उसका मूट खराब हुए. दूसरा है कि मूट खराब होने की और भी वज़ी हो सकती है. फिलहाल तु मेरे साथ हो तो प्लीज अपनी बात करो. बताओ कहाँ चले? चाहाल ही चले हम. यह मैंने तुम्हें ले लिया था. अब तुम इसे रखो यह पैंगो तुम्हारी वर्से. खाला, आप मुझसे नारास हैं. मुझसे पता है कि अमा की बात आपको बुरी लगे होगी. लेकिन मैंने तो कुछ नहीं कहा ना. बगेर कोई शिकाहित किये आपके बेटे की गल्ती माफ करकर आपके साथ आगई. और अब सब कुछ भूला कर अज़ भूल रही हुना. नहीं बटा, तुमसे मैं नाराज मैं हूँ. और वाकी मैं दिल से गदर करती हूं तुम्हारे इस फैसले के वापस आने के. लेकिन तुम्हारी माँ यह चाहती है कि मैं यह घर तुम्हारे नाम करतू. क्या? उन्होंने ऐसा का है अपसे? हाँ. लेकिन अब तुम्हे ही बताओ, मैं ऐसा कैसे कर सकती हूं? अगर फरहान मेरा बेटा है, तो अर्मान का बेटा भी तो है. बिल्कु ठीक कह रही है आप खाला. मुझे तो हैरत हो रही है कि उन्होंने ये बात की क्यों? मैं पूछूंगी उनसे. नहीं, मत पूछना खामखा दिल बुरा होगा उसका. दिल बुरा होने वाली क्या बात है खाला? वो आपकी बेहन पहले हैं फिर मेरी मा हैं. और बहनों में ऐसी बात हो जाती हैं, बुरी ही लगती हैं, लकिन दिल में नहीं रखी जाती हैं. मैं जाती हूं कि आपका दिल उनकी तरफ से सहाफ हो। और उनके दिल में भी आपके लिए कोई बातना हूँ अग। आज तो बड़ी समझदारी बाली बाते कर रहे हैं तो समझदार तो होना ही था खाला मेरे दिल में ना सब कुछ होने के बाद डर बैट किया हर वक्त दिमाग पर एक खौफ सवा रहता है कि ऐसी कोई खलती ना हो कि फरहान मुझे फरसे जिन्दगी से निकाल दे अल्ला ना करे बटा अल्ला ना करे कभी तुम इस घर से या फरहान की जिन्दगी से निकलो और एक बात मेरी सुन लो तुम तुम मेरी भांजी पहले और फरहान की बीली बात में हो तुम्हारे साथ कभी कोई ज्यात्ती नहीं होगी बैटा, यह वादा है मेरा तुमसे, हम? लादा तैयार होगा असलान बाबा, लेलू जी क्या होगा बाबी जी? कुछ कहा तुम ने? कहा नहीं जी, पूछ रही हूँ क्या बाते आप सुबह से बुजी-बुजी लग रही है वहम है तुम्हारा ऐसा कुछ नहीं है वहम नहीं है जी जरूर आपके और बड़े भहिया के बीच कुछ अनबन हुई है नाश्ते पर भी चुप चुप ते और अर्सलान बाबा से मिलकर भी नहीं गए अर्सलान बाबा से इसलिए मिलकर नहीं गए क्योंके ने लेट उरी तो आफस के लिए और तुम क्या ये फजूर अंदाजे लगाती रहती है अंदाजे नहीं लगाती जी आपके अंदाजे से पता चल जाता है कब आप परिशान है और कब खुश मैंने अपने बड़ों से सुनाई जी कि जीने मान होता है न कि वो रूठें तो उन्हें मना लेंगे तो उनके मान को तोड़ना नहीं चाहिए उन्हें फॉरान मना लेना चाहिए फिर वो तो आपके शोहर हैं जी तुम इसे ले जो अमी के पास मैं थोड़ा अपना कमरा भी साफ कर लूगी जाओ ना माने जी चलो अरसलान बाबा दादों के पास चलते फेरान इत्मी छोटी सी बात पर तो नराज नहीं हो सकते तो फिर मैं ये करूँगा वेल तो टेक रहमान में और देख लिए के साइ कोई पर आप अ अ तो इस सम्थिए अवार्ण नहीं तो अच्छा इस साइट पर यहां का क्या देखा था आप अटेंड कर ले हैं कोई बसे रूरी बात ओपर क्या कहूंगी के फॉन कर क्यो रही हूं मैं तुछ व्हेलोग, सब ठीक था है? जी वो मैं.. कोई काम था? नहीं, मैंने तो बस ऐसे ही.. अच्छे ठीके, फिर बात बात करते हैं.. ऐखे स्चुछ प्राइब लाई.. आप शुर्य त्सक्राइब फैमिली में ऐसी बाते होती रहती है। यह, so, I was saying कि मैं रिमान के साथ जा के साइफ को आपनेटीज देख लोगा। ठीक है। I'm leaving Bukhariya. मैं अपना क्यूं सोच रही है उनके बारे में ? एक एक करके हुए जाते हैं तारे रोशन मेरी मंजल की तरफ तेरे कदम आते हैं अकर तुम्हें पताना होता तो खेता है यह नजब मैंने लिखी है और किसके लिखी होती ? आपा को मैं पट्टी बढ़ा कर आई थी किस जरी को फरान के साथ कहीं खूमने के लिए बिजवा दे अरे मुझे क्या पता आपा इतनी जल्दी मेरी पात भी अमल करेंगे इसका मतलब मैं तारा अकेलियों की घर में सखी मूरे पिया खराए भाग लगे सब आंगना एक पल भी मुझे सुकून ने मिला आपा जब मुझे आपकी नराज़की का पता चलाना तो मैं दोड़ी चली आई मैंने उस दिन श्राइज जजबात में आके कुछ ज्यादे ही कह दिया था अरे नहीं नुसरत वो वक्त ही ऐसा था और तुम कुछ भी कह सकती थी आपा सरी मुझे बहुत अजीज है फरान के लिए भी इसलिए मैंने हा की थी कि एक मा की घर से उचकर दूसरी खाला मा जैसे के घर जाएगी तो सुकून से रहेगी और आपने उसका बहुत ख्याल रखा हूँ और अल्ला का शुकर है कि इस घर में उसे बहुत खुशियं मिली और आइंदा भी मिलेंगी आप पे तो भरोस है मुझे आपा लेकिन फरान नुसरत तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं मैं हों न उसके साथ मैं सद्थणाइ ना इन tenants नहीं होने दूँगी मैं भी यही समझती थी लेकिन देखे ना आपा तलाब तो वो देने लगा था नव ठीक है ने उन दरा को इस घर में रखना था उसने निकाह कर लिया उसे आप इस घर में रखे मुझे कोई अदरास नहीं ना जरी कोई अदरास है लेकिन मेरी बेटी को पी तो खुश रखे न उसकी कुरबानियों का कुछ तो सिला देना वो तुम परेशान मत हो मैं हूँ उसके सर पर तुमें अब उसके बारे में फिकर मंद होने की जरूरत नहीं है सोचा था यह दोनों इसलामवाद जा रहे इनके दर्मियान जो दूरी है वो खत्म हो जाएंगी लेकिन खुदा को कुछ और ही मन्सूर था एक आप कही आसर है आपा मैं अपनी बेटी की खुश्यों की जिम्मेदारी हूँ आपको सौप रही हूँ तुम परेशान क्यों हो रही हूँ मैं हूँ ना उसके सर पर तुम बेफिकर रो सच आपा अब आप मुसे नरास तो नहीं है ना नहीं क्या बना अमा अड़ी मैंने शीशे में उतार लिया उन्हें उन्से पता था आप ऐसा कर लेंगे क्या कहा उन्होंने कहना क्या है अब उनकी नजर में तेरी कदर और भी बढ़ गई है बस तो देखना अब वो फरान से कहेंगी और तुझे ना कहीं बाहर कुमाने लेके जाएगा वैसा क्यों कहने लगी क्योंकि मैंने कहा है अगर खाला मान भी जाएगे तो फरान मिजे साथ नहीं लेकर जाएगे क्यों नहीं लेकर जाएगा लगा ले शर्त ऐसी शर्त तो मैं दिल से हार हूँ बस फरान मुझे फिर से मिल जाए मेरे उकर मिल जाएगा, मिल जाएगा बस सरी अब तू अपने उपर थोड़ा सा और ध्यान दे, बॉलर जा, फेशिल करवा, तेरे कौन से बच्चे हैं, जो तूने अपने उपर ध्यान देना ही छोड़ दिया है, ताना मारी हैं बच्चे ना होने पर, नहीं जरी, वे ताना तो नहीं मार रही हूँ, वे, देखो, तू ख अर्सलान सो रहे है, जी अर्सलान बापा तो उड़ गए, वो भापी जी इसको चेंज कर वारी है, अच्छा, कुछ बनाओ काने में, खाला, कैसी लग रही हूँ मैं? अरे वा, माशाला, माशाला, कितनी प्यारी लग रही है मेरी भाण जी, अल्ला बुरी नजर से बचाए, तुम्हें त अच्छी नहीं लग रही हूंगी ना में? नहीं जी, मुझे क्यों नहीं अच्छी लगेंगी? खाला, प्लीज आज परहान की पसंद का कुछ बनवा लीजे, उन मुझे का मुझे अच्छा हो जाएगा, हाँ, हाँ, क्यों नहीं, मिलकर रानी बना लेगी, तुम नैंतारा को साथ लगा ले ना, वो तो जी अरसलान को समभाल रही है, मैं बना लूँगी अकेले, खाला, उससे रहने दीजए, मैं बना लूँगी फरहान के लिए, अरे नह अभी रानी आएगी ना, वो एपको लेगे जाएगी तादी के बास, ठीक है? कहां रह गई थी तुम, कितनी देर से इंतिजार करीं मैं तुम्हारा, आप में ना बिल्कुल समझदारी नहीं है भावी जी, उनको देखे दरीन भावी को कैसी लश पश लग रही है, अभी अभी आई हैं पॉलर से, भाईया जी तो उनने देखते के देखते ही रह थोड़े समालो में फीडर बना क्याती हूँ, फीडर बनाने के साथ साथ आपको खाना भी बनाना पड़ेगा, वो भी बड़े भाईया की पसंद का, बेगम साइबा ने काय, और जिस तरह का आपने उलिया बना रखा है न, तो आप खाना ही बना सकती है, हैना अरसलान तेरे पीछी पड़ गई हो, आप बहुत सादा हैं भाभी जी, वो बहुत चलाक, वो अपनी बातों से बेगम साहबा को और अदाउं से भाईया जी को चीन लेंगे आपसे, वो तो पहले से हैं, वो क्या चीनेंगे मुझ से, चला और शलान बापा, दादों के पास चलते है मुझ से लो वो खहलות, क्रणागा क्या हूँ जल एकवा दुल भी नहीं भावी बहुत अच्छी लग रही हैं यह तायारी मेने तुम्हारे मुझ से तारीफ सुनने के लिए नहीं किये अपने फृर्भान से तारीफ सुनने कपिये तुम अपने काम पर दिहान दो प्लीज अरे फरहान, आ गए आप, कैसी लग रही हूँ? अच्छी लग रही हूँ वह तो मैं हूँ वार्नर से तयार हो कि तो कोई भी आप से लग सकता है आज को मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया है कि आपकी किसी भी बात का मैं बुरा नहीं मानूंगी अब खाला के पास चले, अरसलान वही है चोटी भावी, जरीन भावी को देखा कितना इतरारी हैं कोई नहीं इतरारी हो आपको जर्रा भी हसद नहीं होता हूं से नहीं रानी अर तुम क्या फुजल बातों पर इतना धहान देती हो? तुम्हारा जो काम है फ्लीज वही ही क्या करो जाओ जाके सालड तरार करो फरहान आगे अभी उन्हें खाना चाहिए होगा जाओ स्माल इतर देखें खाला बस पीकर और कितनी तक्छस दोगी बस एक और मुझे दे मैं पिक्चर लेके उसाफे स्माच हो क्या है जरी जब मैं इसको गोट में लेती हूं मुझे इसा लगता है जैसे मेरा धूरापन मुकंबल होगा है क्यों दिल छोटा करती हूं जरी आज सलान भी तो तुम्हारे ही बेटा है जब अपनी गोट सुनी होती है ना तो दूसरों के बच्चों से दिल बहलाया जाता है लेकिन शायद आना छहा का चानी लगता है कि मैःसिलान को कोहत मेही हूं क्यों? आना छहा नो तुम से कुछ का है है नहीँ इसन ऐसा कुछ नहींगा फिरे जजस्पातीपन के और असिर उटर कही है सको दर लगता है कि मैः नहीं पर सारसलान को नुकसान ना पोचाओ। मैंने कहा ना बिटा, सब भूल जाओ। ने सिरे से पनी सिंदगी शुरू करें। मैंकर फरान ऐसा करो, तुम दोनों कुछ दिनों के लिए घूमने फिरने के लिए चले जाओ। अब में फिलाल तो पॉस्पर नहीं होगा। नया बिजनस भाठ टाइम कंस्यूम होता है। अरे भाई, देते रहना बिजनस को टाइम। अले दो दिन के लिए ही सही। लिकिन मैं चाहती हूँ के तुम दोनों कुछ वाट साथ कुजारो। चले, बात कर तो अपने पाठ में सही। थैंक यू खालाव। अमीम, खाना तयार है। अरे हाँ भाई। मुझे तो बहुत लग रही है। तरहान, कीज अरसलान के लीचेगा। एक फैमिली पिक्चर हो जाए। अरे तो पागल होगी। आज होगी। कि यह होगी। इसने के लोग Wire कि खाचि भॉट अंकि गना प्वाराअ इसखी जओ का जाए हुट कर दो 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 यह ले! सबसे पहले न तो ढूह मिएख आपर आपकर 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 हम maritime क्या होगी अपसर मेख़ी Everybody whoever is you feel mad at a tasting the morning FX आप आपकों मेरे पट्टीपड़ा कर आई ती कि जरी को फरान के साथ कही घुमने के लिए बिजवा दे अरे मुझे क्या पदा आपा इतनी जल्दी मेरी बात प्यामल करेंगे मतलब फरान भाई आपा के साथ घुमने जा रहे हैं हाँ मुझे दो खुद यकीन नहीं आरा लेकिन शुकर है मेरे परवर्दिकार का उसने मेरी बच्ची को ये खुशी का दिन दिखाया कुछ वक्त दोनों मिया भी भी एक साथ गुजार लेंगे का मतलब मैं तारा अकेलियों की घर में खबरदार जो तुने वहां का रुख किया काशी अलाला करके मेरी बच्ची की बंजर जिन्दगी में कुछ बहार आई है तू चलाए फिर से बरबाद करने देख अगर तुने वहां का रुख भी किया न तुना तुने तुने टौगे तोड़के रख दूगी माँ कोई पागल थोड़ी हूँ मैं के ऐसी मूठागा में घर चाला जाऊँगा अब तो तब तक उसके पास नहीं भठकूँगा जब तक मैं अपना हुमर पूरा नहीं कर लेता हूँ कैसा हो हो तू मुझे कुछ बताएगा वक्त आने पर सब पतर जाएगा अरे मुझे तो बता तू क्या करने वाला है कुछ नहीं कर रहा माँ अब तो सिर्फ सोच रहा हूँ बस मौके के तलाश में हो जिस दिन मौका मिल गया ना मैं इस नहीं तारे के जिंदगी बरबाद कर दूँ ना चुपकर दिखा जदा बक्वास में कर आया बड़ा जाले अ। भबी जी खाने में क्या बना लूँ कुछ भी बना लूँ देख अपने भबी जी जरीम भबी कैसा खुछ रही है कोई पी बीजा कर ठेदी आरे खुमने फेन जाएगी तो बहुशी होगी ना रणी वादी तो आप भी है जरीन भाबी के बात तो अलग है क्या अलग बात है जरीन भाबी की जैसे वो बड़े भाईया की बीवी है वैसे आप भी है और ये जो कुछ भी हुआ है न इसके लिए अपने आपको इल्धाम देना छोड़कर बड़े भाईया की दिंदगी में जगा बना है अपने बेटे के लिए अपनाले बड़े भाहिया को मैं ऐसा नहीं कर सकती तुम तुम जाओ अपना काम करो तुम्हारे लिए मेरा वापस आना बहुत पर है तुम्हारे बेटे की वजह से तो फरान ने मुझे एक पार तलाग दे रहे थी लेकिन मैं यह की बार में तुमारी खानी खतम करता होगी सिर्फ दो दन होगी बात है मैं पूरी कोशिश करूँगा कि रह्मान साब किसा दिन टाच रहूँ ठीक है आप काम की फिकर मत करो अपने ट्रिप को एंजॉय करें आप अपना दुख अपना सुख उन से शेयर कर सकते हो मुझे आप से सवाल करना भी चाहिए है नहीं जिकिन क्योंगे आपने सिक्र किया तो आथ थार्ट कि शायद आप अकेले हैं अकेला मुझे अम्मी को तो मैंने कभी देखा नहीं और वालिद साब कभी पिछले साल डैट हुई है अकलोता होने का ये बहुत बड़ा नुकसान होता है कि आपका कोई बहन भाई ने होता जिससे आप अपना दुख सुख शेयर कर सको सब रिष्टे सिफ कूंगी तो नहीं होते हैं कुछ तिल के भी होते हैं जो सिफ दिल से नहीं भाई जाते हैं आप और मैच्छ दोस बन सकते हैं मैंने भी अपना भाई को आया है आपके ज़री मुझे अपना भाई में जाहेगा कैसा पॉसिबल है ऑदर से बात लगा कि मैं इसी अपने से मिला हूँ सेरिस्ली कॉफी या चाय इसकी बात भनती है मैं कहता हूँ अला जरी जोड़ा कितना अच्छा है यह भी लेके जाओ उम पे अच्छा लगेगा अमा दे हैंगर से? अहां में दे रही हूँ अच्छे अच्छे कपड़े हुआ पहनना यह लो अरे जरी बेटा जल्दी करो फरहान आने वाला होगा थैंक्यू सो मच खाला आप बहुत अच्छे है अच्छे तो तुम भी बहुत बस थोड़ी सी पगली हो इसलिए तो आपके हवाले किया आप अच्छा खाला मैं भाहां सापके लिए क्या लाओ कुछ भी लाने की जरूरत नहीं है तुम दोनों सेर करने जा रहे हो ना बस खुब घूमो फिरो मुझे कुछ नहीं चाहिए इसका तुम्हें बहुत मस करनी है अब समान पैक होगे अब जा की चल्दी से तयार हो जो चलो शाबश चले मैं कर लोंगी छोटे अरसलान का है? अमी के वास है कोई फर्माईश? जानता हूं तुम्हारे लिए शायद मेरे किफटी कोई वैल्यू नहीं है अरसलान पर पूरा हाक है मेरा पर यसके लिए बहुत कुछ करने का फर्स भी बनता है मेरा इसलिए पूछणाओं क rằng क्या नहोंग उसके लिए सब कुछ है उसके पास पुसी भी चीज़ ggरुडवेद नहीं सब कुछ कभी मैं किसी के पास नहीं होताक है कभी ना कभी, कुछ ना कुछ हर किसी कुछ आई होता है, वो अलग बात है कि आप इस बात को ना मानें, वैसे भी मैं अरसलान के लिए बहुत कुछ करना चाहता हूं, बहुत कुछ लाना चाहता हूं, वो तुम्हाई तरह नहीं है, कि इंकार करते हैं जो बेटा, खुशी-खुशी जाओ, और खुशी-खुशी वापस आना, क्या समझे, और जगडा बिलकुल नहीं करना तो पने, ठीक है, बहुत अच्छा सा वक्त कुजार कर आओ, चलो जाओ, शाबाश, चलो हुशी चलोग, खुशी-खुशी खुशी, खुशी खुशी खुशी-खुशी-खुशी-खुशी तो खैरियत से जाओ और खैरियत से आओ. शुकार है वहाँ. नैंतारा अपरहान के साथ तुम्हारी कोई नाराज़की हुई है? नहीं तो अमी आपको ऐसा क्यों लगा? कुछ नहीं ऐसे फरहान का मोट ठीक नहीं था जाते वक्त और पर तुम भी नहीं आई तो मैंने सोचा आप शायद को बात हुई हो मिया बीवी में खटपट हो जाती है तुम मानो या ना मानो तुम परहान की बीवी हो और वो तुम्हारा शोहर लेकिन अर्मान अर्मान बेटा था मेरा एक मा से ज़्यादा आलाप के बिचड़ने का दुख कौन समझ सकता है लेकिन देखो बटा मैं जी रही हूँ ना अर्मान के दुख में मैं फरहान को नहीं पूड़ी तुम्हें भी नहीं तारा हिस्तों के साँ जीना होगा बटा अर्मान के दुख में मैं नहीं तारा में तुम्हें अर्मान को बुलाने की बात नहीं कर रहे हैं लेकिन नए जिन्दगी की यादे बनाने का जरूर पहुंगी फरहान और तुम्हारी अर्सलान की यादें तुम्हारे बेटे को सुनाने के लिए तुम्हारे पास कुछ यादें कुछ पाते हो में जे हाल दा मेहरों तू इश्क दा जहर चखाद तू अब ये पाप जो मेरी कोक में पल रहा इसका क्या होगा? सिमा मैं मचपूर हूँ सिमा मेरे होने वाले पोते की माँ कहा है? वो जूते किस के लिए? इस मेरे हैं सिंगर कवारा रदिल मेरा वर जब तक मैं तारभ उसक अंजाम तक नहीं पहुचा देता सुकून नहीं मिलेगा मुझे मैं भी ही चाहती हूँ लेकिन इसके लिए तुम्हे थोड़ी सी इंफिर्मेशन निकलवाने ही पड़ेगी कैसी इंफिर्मेशन? रभ दिला विच्च रै रभ जब दुम्हें रभ